तो हेलो, स्वागत है। आज जो है हम data type की बात करते हैं। Data type की बात करने से पहले हम देखते हैं कि भाई data type हमको चाहिए ही क्यों, मतलब भाई क्या ज़रूरत ऐसी आप पड़ी कि हमको data type चाहिए। तो हम अपना एक अगर प्रोग्राम लिखते हैं तो उसके लिए हमको टाइप ऑफ डेटा चाहिए, यानी डेटा के जो हैं जितने हम टाइप्स ऑफ डेटा यूज़ करना चाहते हैं वो सारे हमको चाहिए ही चाहिए। तो उसके लिए हमारा जो मतलब जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना, उसने जो है कि खुद का एक data type provide किया हुआ है। तो उसमें अब उसमें भी अब दो तरह के होते हैं। जैसे एक मान लीजिए कि एक होता है कि सिंपल टाइप, मतलब प्रिमिटिव टाइप बोलते हैं। प्रिमिटिव टाइप क्यों बोलते हैं? क्योंकि भाई अब कुछ फिक्स्ड data type होता है, मतलब कंप्यूटर उसको जो है ऑलरेडी जानता है, उसको ऑलरेडी समझता है। लेकिन कभी-कभी केसेस ऐसे होते हैं कि भाई कंप्यूटर को जो है जो चीज़ मतलब भाई वो तो लिमिटेड है ऑब्वियसली, क्योंकि वो तो एक प्री डिफाइंड चीज़ें हैं, मतलब उसमें जो है कि आप वो अपने आप सोच के कुछ नया चीज़ ऐड नहीं कर पाएगा। अब ज़रूरत बहुत ज़्यादा है भाई, अब ऑब्वियसली अगर मान लीजिए आप डिफरेंट डिफरेंट डोमेन के लिए आप अपना सॉफ्टवेयर लिखते हैं तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट डेटा चाहिए आपको। तो उसके लिए क्या होता है ना, यूजर डिफाइंड data type भी होते हैं, मतलब वो यूजर को छूट दी जाती है, मतलब जो भी है जिसने भी एक लैंग्वेजेस वगैरह बनाया है, इन्होंने क्या किया है, वही ऐसा है तुमको जैसा जैसा डेटा चाहिए ना तुम वैसा वैसा अपना अपना डिजाइन कर लेना। तो उसके लिए यूजर डिफाइंड data type हम लोगों को मिले हुए हैं। अब ये यूजर डिफाइंड data type क्या होता है, तो वही प्रिमिटिव data type को मिला करके हम यूजर डिफाइंड data type बनाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, देखते हैं क्या है। तो जब हम data type की बात करते हैं तो सबसे पहले इसको हम दो ब्रॉड लेवल में जो है कि इसको हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। पहला तो प्रिमिटिव, यानी जो नॉर्मल मतलब फिक्स्ड data type है, ठीक है। और उसके बाद होता है user defined, user defined type होते हैं। तो यहाँ जाते हैं, पहले हम देखते हैं कि प्रिमिटिव में हमारे पास कौन कौन से data types हैं। तो सबसे पहला जो है नंबर होता है, ठीक है। नंबर फिर दो पार्ट में होता है, एक तो रियल नंबर होता है और एक जो है Integer नंबर होता है। रियल नंबर में क्या होता है, वही decimal उसमें उसमें यूज होते हैं, decimal पॉइंट वगैरह उसमें यूज होते हैं। Integer में decimal पॉइंट नहीं यूज होता है। वो हम मतलब डिटेल में देखेंगे, बट जरूरत क्यों करें। वैसे अगर नंबर सिस्टम में देखो दुनिया भर का डेटा है जो हमारे पास, whole number है, नेचुरल नंबर है, रियल नंबर है, रेशनल इरेशनल मतलब भरे पड़े हैं, लेकिन वो सारे चीजें इन्हीं दोनों से कवर हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद नंबरिंग के बाद है जो हमारा आ, नहीं ये दूसरा नंबर है, दूसरे में हमारा कैरेक्टर होता है। ये कैरेक्टर मतलब यूनिकोड कह सकते हो आप, ठीक है। इसको यानी आप अगर कहोगे तो यूनिकोड, यानी अगर कोई भी लैंग्वेज मतलब नॉर्मल स्पीकिंग लैंग्वेज जो भी है, Hindi, English, Marathi, Telugu, Chinese, Japanese, सारे जो हैं, ये सारे जो हैं कि कुछ ना कुछ लेटर्स यूज करते हैं, कुछ ना कुछ सिंबल्स यूज करते हैं, ठीक है। यानी सिंबल को ही हम जो है कि लेटर कहते हैं, राइट। अगर ये मान लीजिए आपका ये ए है तो ये एक सिंबल है जो ए को डिनोट कर रहा है, ये एक सिंबल है जो वन को डिनोट कर रहा है, राइट। तो इस टाइप के मतलब ये सारे जो सिंबल्स हैं, इसको जो है कि एक्चुअली हम यूनिकोड कैरेक्टर बोलते हैं। अब ये क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस के लिए यूज होते हैं, तो वहाँ पे कैरेक्टर के लिए भी एक data type बना हुआ है जो वो सिंबल्स वगैरह जो है स्टोर करेगा, ठीक है। इसको आप ऐसा बोल सकते हो कि ये सिंगल कैरेक्टर है, स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर बोल सकते हो आप, यानी टेक्स्ट जो भी आप लिखते हो। ये दो data type मतलब जनरली यहाँ पे हमको मिलते हैं। और तीसरा एक क्या है कि जैसे मान लीजिए कि अब भाई आपको ट्रूथफुलनेस चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे आपका बस या मतलब यस और नो होता है, वही चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो जनरली प्रिमिटिव data type जो भी हमारे पास हैं, यही सारे हैं, ये नंबर है, यही सारे जो हैं कि data type हैं। तो लेकिन अब ऑब्वियसली ये नंबर जो है ये हमारे मतलब जो हमें चाहिए वो है, लेकिन इनको जो है कंप्यूटर अपनी भाषा में भी तो समझना चाहिए उसको, राइट। तो उसके लिए जो है ना इन्होंने ये data type दिया हुआ है। इन्हीं नंबर को मतलब कंप्यूटर के द्वारा कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा, यानी मेमोरी वगैरह जो भी एलोकेट, ऑब्वियसली अगर आप डेटा की बात कर रहे हैं तो मेमोरी में कहीं स्पेस एलोकेट हो रहा होगा उसके लिए, तो वो जो स्पेस एलोकेट होगा राइट, उसको तो ये सिस्टम जो है कि पहचानेगा ना। ऑब्वियसली मान लीजिए कि आपने जो है कि अब रियल नंबर स्टोर किया है कि Integer नंबर स्टोर किया है, वो तो उसको डिफरेंस मतलब पता होना चाहिए ना। तो उसके लिए ही ये जो है data type हमको जो है कि मतलब प्रोवाइड किया है। यानी हाई लेवल लैंग्वेज किसी भी लैंग्वेज में आप देखेंगे, शायद लो लेवल लैंग्वेज में भी होता होगा, ऑब्वियसली बिना उसके जो है कि इन दोनों में डिफरेंस कैसे पता होगा। तो अब जो हम data type देखते हैं वो नंबर के लिए देखते हैं, ठीक है। नंबर में पहले हम देखेंगे जो नंबर हमारा जो है नंबर स्टोर करने के लिए इनको सी शार्प ने जो data type provide किया है, पहले हम इंटीग्रल देखते हैं। इंटीग्रल नंबर के लिए यानी एक दो पाँच माइनस बारह माइनस टू एट फाइव, इस तरह के जो नंबर्स हैं, यानी फुल मतलब होल नंबर, कंप्लीट नंबर है ये, यानी decimal में नहीं है, ठीक है, ये नहीं। तो इसको मतलब स्टोर करने के लिए, ठीक है, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन, एक ही ऑप्शन नहीं, बहुत सारे ऑप्शन है, ठीक है। जैसे आ, हमारे पास सबसे पहले तो होता है byte. अब ये byte जब यूज करते हैं हम, ठीक है, अगर मान लीजिए हमारे पास बहुत छोटा नंबर जो है कि हमको स्टोर करना है, यानी एक मेमोरी में एक स्पेस एलोकेट करते हैं, उसमें अब नंबर तो ऑब्वियसली चेंज होता रहेगा, उसमें वैल्यू जो है मेमोरी में जो भी हमने स्पेस एलोकेट किया है वहाँ पे हम वैल्यू तो रिप्लेस करते रहते हैं। तो लेकिन कितना आप जो है कि मैक्सिमम उसमें रिप्लेस कर सकते हैं, यानी उसकी साइज जो आप डिफाइन करोगे ना, आप जैसे मान लीजिए कि ये आपने एक मेमोरी में आपने एक स्पेस एलोकेट किया, ठीक है, तो इसकी जो साइज होगी वो क्या होगी, वही हमारा data type डिफाइन करता है, ठीक है। यहाँ पे साइज ही नहीं, एक और भी चीज होता है फॉर्मेट, ये भी हमारा data type बताता है कि इसका फॉर्मेट क्या होगा। अब क्योंकि आपने ये byte बना, बताया ना जब, तो byte आप बताओगे तो ये बोलेगा कि हाँ भाई हमको मेमोरी में इंटीग्रल टाइप का डेटा, इंटीग्रल टाइप का डेटा ही स्टोर करने के लिए, और मेमोरी में हमको जो है ये दो byte स्पेस, एक byte स्पेस लेता है, ठीक है, एक byte.
तो यानी ये बताता है कि मेमोरी में इंटीग्रल टाइप का एक byte का डेटा यहाँ पे एलोकेट करना है, ठीक है। यानी फॉर्मेट क्या बताया, इंटीग्रल होगा और साइज बताया, यानी दो चीज बताता है हमारे ये data type, ठीक है। तो वैसे ही हमारे पास एक अगर मान, अच्छा इसमें एक चीज और बता रही है, ये कह रहा है कि भैया यहाँ पे तुम जो है ना जीरो से स्टार्ट करोगे, ठीक है, यानी निगेटिव में भी नहीं रखोगे। यानी इसका एक फॉर्मेट ये, ये भी बता रहा है कि इंटीग्रल टाइप होगा, होगा जो जीरो से स्टार्ट होगा, यानी यहाँ पे आप जो भी वैल्यू रखोगे, अगर मान लीजिए कि आपने ये byte टाइप का बनाया है, ठीक है, तो यहाँ पे आप जो है ना जीरो से लेके 255 तक जो है कि आप वैल्यू यहाँ पे स्टोर करोगे। तो वन byte मतलब क्या हुआ, अब वन byte का मतलब वही है टू टू the power आठ बिट होता है, राइट। तो ये आप यहाँ पे जो है कि two to the power eight करोगे आप, यही जो है कि आप माइनस वन आप कर सकते हो, राइट, यानी वो दो सौ पचपन यानी जीरो से स्टार्ट होता है ना, क्योंकि अब ये वन जो है हमने जीरो के लिए लिया हुआ है, तो नहीं आप इतना जो है कि मैक्सिमम नंबर वहां पे स्टोर कर सकते हो। अच्छा, अगर आपको बोलते हैं नहीं भाई हमको नेगेटिव नंबर भी चाहिए उसमें, तो वहां पे आप यूज करते हो साइंड byte. ये भी एक ही byte लेता है, लेकिन ये जो है आपका जो है ये माइनस एक सौ अट्ठाईस से एक सौ प्लस एक सौ सत्ताईस, ये इसकी रेंज हो जाएगी। ऐसे ही अगर मान लीजिए कि नहीं यार इतना में भी मेरा नहीं होगा, मुझे जो है कि मैक्सिमम नंबर, यानी मैक्सिमम उसमें आप कितना नंबर स्टोर करना चाहेंगे, तो मेरा नंबर जो है कि अब 227 से ज़्यादा हो जा हो सकता है, तो वहां पे हम क्या करते हैं, सोर्ट यूज करते हैं। अब ये जब सोर्ट यूज करेंगे तो ये जो है निगेटिव और पॉजिटिव दोनों यहाँ पे स्टोर करेंगे, लेकिन यहाँ इसकी साइज जो हो जाएगी टू byte हो जाएगी। अब जब टू byte हो जाएगी तो अब भाई इसका रेंज जो है और बढ़ गया, क्योंकि ऑब्वियसली ये टू टू the power कितना था, एट था, ये two to the power sixteen हो जाएगा, यानी इतना आप उसमें मैक्सिमम नंबर जो है कि उसमें स्टोर कर सकते हैं। अब ये जो आपने यूज किया यहाँ पे भी अगर आपको जो है कि लगता है कि नहीं भाई मुझे नेगेटिव नंबर चाहिए ही नहीं वहां पे, मुझे बस पॉजिटिव नंबर चाहिए, तो वहां पे आप जो है अनसाइंड यूज कर सकते हो, यानी यहाँ पे आपका साइन नहीं होगा। अच्छा, साइंड और अनसाइंड में क्या होता है कि आपका जब मेमोरी एलोकेट होता है, राइट, जैसे मान लीजिए कि आपका ये मेमोरी है, ठीक है, आ, ये मैं byte के लिए लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बिट है, मतलब आठ बिट है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपने लिया है byte लिया है, ठीक है, यानी यहाँ पे आपको साइन की जरूरत नहीं है, तो यानी ये पूरे जो है कि नंबर ये कैलकुलेट होंगे, ठीक है, यानी ये सारे सारे जो बिट हैं वो सारे बिट नंबर ही स्टोर करने स्टोर करने के लिए यूज होंगे। लेकिन अगर आप इसको जो है कि sbyte लेते हो, यानी साइंड byte लेते हो, ठीक है, तो साइंड byte में क्या हो जाता है, ये जो बिट है ना, ये बिट जो है रिजर्व हो जाता है किसके लिए, साइंड के लिए, यानी यहाँ पे आपका जो है एक घट जाएगा, यानी two to the power seven ही बचेगा हमारे पास, ठीक है, इसके लिए। लेकिन अगर ये आप नहीं लेते तो two to the power eight हम यूज कर सकते हैं, जीरो से लेकर के आप वहां से वहां तक यूज कर सकते हो। अब निगेटिव भी तो हमको रखना है, राइट, तो इतना ही मैक्सिमम आप जो है उसमें नंबर यूज कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो, ठीक है, यानी उतने ही बिट आपके पास बचे हैं जो आपका ये है ना ये। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो है कि आप क्लियर हो गया होगा, राइट, साइंड में और अनसाइंड में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे जो हम यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमने जो है कि बस byte लिखा हुआ है, ये जो है एक्चुअली अनसाइंड है, यानी यहाँ पे आप जीरो से स्टार्ट करोगे। लेकिन अगर आपने sbyte लिखा हुआ है तो यहाँ पे जो है कि आप साइंड वाला यूज कर रहे हो। लेकिन वही यहाँ पे जो है आपने शॉर्ट लिखा हुआ है, राइट, तो ये एक्चुअली में साइंड वाला, यानी यहाँ पे प्लस माइनस दोनों यहाँ पे आप स्टोर करोगे। You signed ushort लिखा है आपने तो यहाँ पे जीरो से स्टार्ट करने वाला नंबर आप वहाँ पे स्टोर यूज करोगे, ठीक है। अच्छा, अब आपको लग रहा है कि नहीं भाई ये दो byte से भी मेरा पूरा नहीं हो रहा है, हमको जो है कि थोड़ा नंबर और बड़ा चाहिए, यानी हमको जो है कुछ बड़ा नंबर भी स्टोर करना है हमको, तो वहां पे आप क्या करोगे, शॉर्ट की जगह आप int का यूज करोगे। तो I N T भी एक मतलब कीवर्ड है ये, लेकिन वो हम आप बताता है कि भाई हमको जो है, यानी इसकी फॉर्मेट क्या होगी, Integer इंटीग्रल होगा नंबर, ठीक है, नंबर है, इंटीग्रल है, और इसकी साइज जो है ना ये ये फोर byte की होगी, ठीक है, और ये साइंड रखेगा, मतलब जीरो भी रखेगा और निगेटिव में भी रखेगा, पॉजिटिव में भी रखेगा, ठीक है। अगर नहीं आपको लगता है कि नहीं यार ये फोर byte हमको जो है कि इतना नहीं, हमको ये आ, बस पॉजिटिव में ही रखना है, हमको निगेटिव में नहीं रखना, तो वहां पे आप क्या कर सकते हो, यू I N T ले लोगे, ठीक है। ये भी चार byte का ही होगा, लेकिन यहाँ पे आप जो है जीरो से नंबर आप स्टार्ट करोगे, ठीक है। तो ज़्यादातर हम यूज करने वाले हैं इसको। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं भाई हमको जो है कि बहुत बड़ा नंबर चाहिए, जैसे मान लीजिए कि आप कुछ ऐसा एप्लीकेशन बना रहे हैं जिस एप्लीकेशन पे कोई सीरियल नंबर आपको रखना है, ठीक है। मान लीजिए कि जैसे आपके पास फ्लिपकार्ट जैसा जो है कि ई कॉमर्स साइट आपको मतलब बनाने के लिए आएगा, तो वहां पे आपका क्या है ना वो int हो सकता है छोटा पड़ जाए अगर आप प्रोडक्ट का लिस्ट आप उसमें जो है कि सीरियल नंबर वगैरह या फिर जो भी नंबर वगैरह आप रखते हो, राइट, तो वहां पे हो सकता है छोटा पड़ जाए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं ना, लॉन्ग यूज करते हैं, ठीक है। हाँ, अब ये अब ये ऑब्वियसली यहाँ पे जो है कि अब जो सीरियल नंबर आप लिखोगे तो नेगेटिव में लिखोगे नहीं, तो उसके लिए आपको जो है कि पता है कि नहीं भाई हमको तो नेगेटिव में लिखना ही नहीं है, हमको जीरो से ही स्टार्ट करना है। तो जीरो से स्टार्ट करने के लिए आप क्या करोगे, you long use करोगे। ये भी आठ byte लेगा, लेकिन स्टार्ट होगा जीरो से, यानी जीरो से जो है कि two to the power two to the power sixty four तक जो है कि आप इसमें नंबर स्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो यही ये इतने जो है कि ये data type जो आप, आपको मिले हैं हमारे सी शार्प की तरफ से, इससे जो है कि आप कोई सा भी इंटीग्रल नंबर स्टोर कर लोगे, ठीक है। यानी बेस्ड ऑन आपकी रिक्वायरमेंट, आपका जो भी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप इंटीग्रल नंबर यहाँ पे स्टोर कर सकते हो। अब देखते हैं थोड़ा जो है कि अब ऑब्वियसली हमको रियल नंबर भी तो स्टोर करने हैं, तो उसके लिए जो है इसने दूसरा data type हमें दिया हुआ है। तो वो data type क्या है, वो data type हमारा है आज जैसे ये रियल नंबर के लिए, ठीक है। रियल नंबर के लिए जो हमारा हमें जो data type मिला है वो क्या है, float. इसकी कहानी भी बड़ी मजेदार है, ठीक है। अगर आप इसको डिटेल में जानोगे ना, डिटेल में जानना चाहोगे float ही क्यों इसको रखा गया है, इसका नाम रियल ही क्यों नहीं रखा गया है या float क्यों रखा गया है, तो वो आप जो है कि इसको थोड़ा डिटेल में भी आप देख सकते हो, ठीक है। float क्यों, क्योंकि इसका जो decimal पॉइंट होता है ना वो float करता रहता है, ठीक है। एक छोटी सी कहानी में इसको आप डिटेल में अगर जानना है तो बहुत सारे वीडियोस पड़े होंगे, उस पर आप देख लीजिएगा। लेकिन हम अभी उतना डिटेल में नहीं जाते हैं, इसको बस ये जानते हैं कि हाँ भाई हमको पॉइंट में अगर नंबर स्टोर करने हैं, ठीक है, तो वो हम उसको स्टोर करने के लिए Float यूज करते हैं। ये हमारा कितना स्पेस लेता है, फोर byte लेता है। याद रखिएगा हमारा जो INT था वो भी जो है कि फोर byte यूज कर रहा था, यहाँ ये भी वो जो है कि फोर byte ही यूज कर रहा है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस ये है, डिफरेंस ये है कि भाई वहां पे तो आपको जो है कि ऑब्वियसली धड़ से पता चल गया था कि टू टू द पावर आप जो है कि सिक्सटीन वैल्यू आप जो है कि वहां पे स्टोर कर सकते हो, राइट। लेकिन Float के केस में थोड़ा डिफरेंट है, यहाँ पे आप डायरेक्टली जो है कि वो नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे आप decimal में नंबर रख रहे हो, राइट। तो इसका जो मैक्सिमम और मिनिमम जो होता है वो होता है minus three point four zero two eight two three e to the power into ten to the power some thirty eight है से लेकर यानी two plus three point four zero two eight two three e into ten to the power thirty eight ऐसा समथिंग। ये जो है इसका मतलब एक रेंज होता है, ठीक है। अब ये क्या है, इसको जो है कि बहुत डिटेल में हम नहीं जानेंगे, बस ये समझिए कि यहाँ पे जो है ना ये एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः से सात जो है कि decimal के बाद ना मैक्सिमम आप छः से सात डिजिट तक जो है उसमें आप वैल्यू एक्सपेक्ट कर सकते हो कि थोड़ा प्रॉपरली आपके पास स्टोर होगा, ठीक है। बाकी जो है कि नंबर तो आप जो है कि बहुत सारा इसमें यूज कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि भाई थ्री है तो फोर पॉइंट आप कुछ नहीं स्टोर कर सकते हो, ठीक है, कर सकते हो, लेकिन ये आपको कम करना पड़ेगा, मतलब ऐसा कैसे है यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें जो है कि मतलब ऐसे ही है, इसमें थोड़ा अगर डीप में, अगर बहुत डीप में मैंने बोला ना Float जो है कि उसको आप जितना आप अंदर घुसते जाओगे ना वो जो है कि खत्म नहीं होगा, ठीक है। तो बस decimal नंबर जो है ना वो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि हमको कितना decimal नंबर चाहिए, एक्यूरेसी कितना चाहिए, ठीक है। अगर मान लीजिए कि नहीं यार आपको जो है कि ये सात decimal तक ही नहीं, हमको थोड़ा और लंबा चाहिए। जैसे मान लीजिए अगर आप पाई की वैल्यू आप यूज कर रहे हो, राइट, तो थ्री पॉइंट वन फोर मतलब मेरे को इतना ही आता है, फोर थ्री टू कुछ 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 करके है, वो आपको चाहिए नहीं, आपको यार बारह डिजिट तक चाहिए, यानी बारह जो है कि decimal के बाद बारह डिजिट तक चाहिए, तो उस केस में आप Float तो आपका फेल हो जाएगा। वहां पे आप क्या यूज कर सकते हो, double होता है, यानी ये Float को भी double कर देगा, यानी हर चीज उसमें double double रहेगा, यानी आपका ये जो है कि ये सात था, राइट, राइट, यानी एक्चुअली ये आठ होता है लेकिन वन माइनस वन होता है, आठ होगा तो आठ double, eight into two sixteen, यानी सिक्सटीन माइनस वन पंद्रह, यानी decimal के बाद आप पंद्रह तक जो है कि उसमें यूज कर सकते हो। अच्छा, लेकिन इसमें थोड़ा गड़बड़ी है, यानी थोड़ा सा इसमें जो है कि गड़बड़ी ये है कि एक्यूरेसी की बात आप जब जब करोगे ना तो वो हो सकता है आपको एक्यूरेट वैल्यू ना मिले, यानी decimal के बाद जो भी मतलब एक्यूरेसी होती है, ठीक है, वो आपको हो सकता है ना मिले। यानी अगर मान लीजिए कि आपका जीरो पॉइंट वन है, इसको अगर आप जीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करते हो, राइट, तो ये हो सकता है कि आपको एग्जैक्टली zero point one zero point zero one होना चाहिए, राइट, ये इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो सकता है आपको ये इतना ना मिले, यानी आपको कुछ हो सकता है zero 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 last में आकर आपका वन मिल जाए, ऐसा ऐसा कोई नंबर आपको मिल सकता है। यानी ये वन जो यहाँ पे मिला ना, ये हो सकता है आपका पूरा खेल बिगाड़ देगा, ठीक है? तो उस केस में जो है, यानी हमको अगर मान लीजिए decimal में एकदम एक्यूरेटी एक्यूरेसी चाहिए मतलब एकदम जो है कि सही सही हमको चाहिए, ठीक है ठीक है? तो वहाँ पे हम क्या करते हैं ना, decimal का यूज़ करते हैं। अब decimal यहाँ पे यूज़ करने में और इसमें क्या डिफरेंस होता है? तो डिफरेंस ये होता है कि अगर आपने यहाँ पे ज़ीरो वन लिखा है right zero one into zero one अगर आपने लिखा है तो वो zero one into one zero zero point zero one ही होगा हर हाल में। यानी एक्यूरेट मतलब होगा, एकदम आपने जो लिखा है वही होगा। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अब ऑब्वियसली यहाँ पे जो है ना वैल्यू जो यहाँ पे स्टोर होती है ना, वो one by two plus one by four plus one by eight ऐसा करके यहाँ पे स्टोर होता है। ये आप अगर देखोगे ना तो two to the power zero, two यहाँ पे two to the power one है, यहाँ पे टू the power to है, ये two to the power three है, मतलब टू एज ए बेस आगे बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन decimal के केस में ऐसा नहीं होता, decimal के केस में टेन है मतलब टेन ही मतलब होता है, वहाँ पे यूज होता है, ठीक है। यानी one by ten, one by ten to the power two, one by ten to the power three, इस फॉर्म में जो है कि वैल्यू वहाँ पे स्टोर होती है decimal के केस में। तो इसलिए आपको जो है कि decimal पॉइंट के बाद जो भी आप नंबर वहाँ पे यूज करते हो राइट, तो उसमें एरर जो है नहीं आएगा। लेकिन हाँ, कहाँ तक नहीं आएगा भाई, यहाँ पे जो है ना आपका भाई आप अट्ठाईस ट्वेंटी एट बिट तक जो है कि ट्वेंटी एट digit जो है ना आप decimal के बाद आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, जो एकदम एक्यूरेट होगा। ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ था, बहुत ही ज़रूरी, इसीलिए सी शार्प ने इसको मतलब हमें प्रोवाइड किया है। क्योंकि अगर यहाँ पे आप जो है कि दूसरा अगर data type आप यूज कर रहे हो राइट, जब काम चला रहे हैं राइट इनसे हम अपना, अब जाहिर सी बात है जो है कि हमारा जो है कि जो भी हमारे पास जो डेटा हम रियल लाइफ में यूज करते हैं वो बहुत एग्जैक्टली मतलब एग्जैक्टली आज इट is यहाँ पे यूज कर नहीं सकते हैं, तो थोड़ा बहुत जो इसने प्रोवाइड किया उससे हम अपना काम चला रहे हैं। तो अगर ऐसा हमारे पास केस आ रहा है जिस इन दोनों से काम नहीं चल रहा है भाई हमारा, तो उससे बचने के लिए हमको ये decimal जो है मिला है। तो अभी तक जो है कि मतलब 28 के बाद जो है कि भाई वो अब उससे ज़्यादा आप कैलकुलेट क्या करोगे यार, मतलब पॉइंट ट्वेंटी एट digit तक से उससे ज़्यादा आप कैलकुलेट क्या करोगे, ठीक है, उससे ज़्यादा तो कैलकुलेट होगा ही नहीं। ये मोस्टली जब फिनेंस वगैरह जो है कि मतलब पैसे वैसे के बारे में जब बात होती है ना, तो वहाँ पे जो है कि ये यूज़ किया जाता है। और ये यूज़ किया जाता है कब, जैसे मान लीजिए कि आपको decimal के बाद थोड़ा बहुत चेंजेस अगर आ जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, ठीक है। अब ये तो हम जो है कि नंबर वगैरह से, नंबर सिस्टम से खेल लिए। अब थोड़ा जो है कि अब कुछ सिंबल्स वगैरह भी हम रखते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ये सारे जितना मैंने यहाँ पे अगर गोजागाजी किया है तो ये सारा कुछ ना कुछ सिंबल ही यूज़ किया मैंने, ठीक है। तो ये सिंबल जो है ना, ये सिंबल भी जो है कि हमारे मेमोरी जो होगी ना, उसमें हम सिंबल भी स्टोर करेंगे, ठीक है। जैसे ये मान लीजिए आपका आर है, ई है, ए है, एल है, ये सारे सिंबल्स हैं। तो ये एक कैरेक्टर डिनोट करते हैं, ठीक है। तो इसको भी हम स्टोर करने के लिए एक सी शार्प ने अलग data type दिया हुआ है। तो नंबर तो हो गया, थोड़ा जो है कि हम कैरेक्टर देखते हैं, ठीक है। अब ये मैं कैरेक्टर इसको क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है, अब बार बार बोल रहा हूँ कि ये यूनिकोड है, लेकिन कैरेक्टर ही क्यों बोल रहा हूँ। सिंबल मतलब जो भी हम जो है कि सिंबल यूज करते हैं राइट, तो वो सिंबल यहाँ पे हम यूज करते हैं। जितने भी कोई भी लैंग्वेज यूज करते हैं राइट, तो उसको डिनोट करने के लिए कुछ सिंबल्स यूज करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपका ए टू जेड है, ये कुछ सिंबल्स हम यूज़ करते हैं। फिर आपके पास ए टू जेड है, ये भी कुछ सिंबल्स हैं, हम यूज स्मॉल लेटर में जो है कि अल्फ़ाबेट को डिनोट करते हैं। फिर हमारे पास ज़ीरो टू नाइन ये जो है कि नंबर्स है जो हम यूज़ करते हैं। उसके बाद आपके स्पेशल सिंबल्स होते हैं, ठीक है, फुल स्टॉप है, कॉमा है, सेमी कॉलन है, कॉलन है, ये करली ब्रेसेस है, ये पैरेंथेसिस है, और भी बहुत सारे चीज़ें हैं, ठीक है, डॉलर वगैरह जो है कि और सारे सिंबल वगैरह। तो ये सारे सिंबल जो है ना, ये सबको भी मतलब ऑब्वियसली स्टोर करने के लिए जो है कि हमें कुछ डेटाबेस में एक फॉर्मेट चाहिए, राइट। तो उसके लिए सी शार्प हमको जो है कि कैरेक्टर टाइप का जो है कि data type provide किया हमारे लिए। तो कैरेक्टर में क्या है, बस एक ही तरह का यूज होता है, वो है कैर। ये कैर यूज होता है कैरेक्टर, यानी सिंबल, एक सिंबल जो है, एक सिंबल एक बार में एक ही स्टोर होगा, यानी ये स्टोर होगा या तो ये स्टोर होगा, एक बार में एक ही स्टोर होगा। तो ये होता है हमारा एक byte का, नहीं नहीं नहीं, ये एक byte नहीं होता है, पहले होता था, मतलब कुछ ही लैंग्वेजेस में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे एक byte का होता है, लेकिन यहाँ सी शार्प में जो है ना ये दो byte का होता है, क्योंकि यार बहुत सारे मतलब अब ऑब्वियसली एक देश की भाषा तो रह नहीं गई है, अब आपको जो है कि मल्टी लिंगुअल लिंगुअल एप्लीकेशन भी बनाने पड़ते हैं, तो कभी कभी ऐसा पड़ता है कि नहीं भाई कैरेक्टर में आपका जो है, जैसे चाइनीज वाइनीज हो गया, हमारे Hindi वगैरह हो गए, तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। हमारे Hindi में कई सारे डिफरेंट डिफरेंट सिम्बल्स हैं। आप अगर तमिल लैंग्वेज अगर सीख रहे हो तो उसमें जो है कि कई सारे सिम्बल्स हैं, राइट। तो वो एक बिट में फिट नहीं आ रहा था, तो उसने क्या किया, अब सी शार्प ने हमारा जो है दो byte कर दिया इसको। अब ये दो byte मतलब ये जो है कि आपका 16 बिट जो है आपका यूज होगा आपका एक यूनिकोड कैरेक्टर स्टोर करने के लिए। तो अब यहाँ पे आप क्या करते हो, ये कैरेक्टर भी कीवर्ड जो है ना वो कैर ही लिखते हो आप, ठीक है। कैरेक्टर जब आपको स्टोर, कोई भी कोई भी कैरेक्टर आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब क्या होता है कि अब भाई हमारे पास ट्रूथफुलनेस भी होता है, नहीं हाँ ना, कोई भी ऐसा वैल्यू है जो उसका या तो हाँ होता है या तो ना होता है, यस नो ऑन ऑफ ऊपर नीचे टाइप का, मतलब जिसकी दो ही वैल्यू होती है, यानी उससे ज़्यादा जो है कि उसमें कोई वैल्यू नहीं होता है। तो उसके लिए ना एक Boolean जो है, Boolean टाइप का data type दिया है। यहाँ पे हम जो है अगर बस ट्रू और फॉल्स टाइप की वैल्यू हमको अगर स्टोर करनी है तो वहां पे जो है कि हम Boolean यूज करते हैं। मोस्टली हम सी शार्प में ट्रू फॉल्स ही वहां पे लिखते हैं, ठीक है, ऑन ऑफ यस नो वगैरह नहीं लिखते हैं, और ट्रू फॉल्स लिखते हैं। अब वैल्यू जो वहां पे स्टोर करते हैं ना, वो हमारा जो है कि या तो ट्रू होता है या तो फॉल्स होता है। अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से बिल्कुल भी मतलब वाकिफ नहीं है, मतलब आपको पता नहीं है, तो आप बोलोगे यार ये Boolean क्या, थोड़ा नया चीज लग रहा है, कंप्लीटली डिफरेंट चीज है। तो आप बस एज्यूम कीजिए कि अगर मान लीजिए आपको मान लीजिए आपको जो है कि डॉक्यूमेंट प्रिंट करने का आप एक, आप जो है एक एप्लीकेशन बना रहे हो, तो वहां पे आप क्या करोगे, दो केस आपके पास बनते हैं। एक तो अगर आपका प्रिंटर कनेक्टेड है तो वो प्रिंट कर देगा, अगर प्रिंटर कनेक्टेड नहीं है तो जनरली आपके साथ क्या होता है, आप उसको सेव कर लेते हो, राइट। तो वहां पे आपके पास दो केस बनता है, तो प्रिंटर कनेक्टेड है या तो नहीं है, यानी यस और नो। तो वहां पे हम इसको यूज करेंगे। वो कैसे यूज करेंगे, अगर मान लीजिए आपने एक वेरिएबल बनाया है is connected बोल के, ठीक है, प्रिंटर is connected बोल के आपने बनाया है। अब इसको जो है आप ना हाँ के लिए ट्रू कर दोगे, और ना के लिए फॉल्स कर दोगे, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो हम जब प्रोग्राम वगैरह बनाना स्टार्ट करेंगे राइट, तो उसमें काफ़ी डिटेल में जो है कि हम इसको कवर करेंगे, या फिर आगे तो हम इसको मतलब यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि बहुत कॉमन बहुत जनरल चीज़ है। तो ये हम मतलब प्रिमिटिव टाइप इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है, यानी मतलब जनरल टाइप, जैसे जनरल टाइप data type है, provided by C sharp, C sharp ने हमें दिया है। यानी आप इस, अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक रेस्ट्रिक्शन है, तगड़ा रेस्ट्रिक्शन है, वो रेस्ट्रिक्शन ये है कि अब जैसे मान लीजिए Boolean वाले के केस में ही अगर मान लीजिए आपने जो है इसके लिए मतलब हम ये यूज करते हैं, ठीक है, ये कीवर्ड यूज करते हैं। आपने एक Boolean वैल्यू बनाया है, ठीक है, यहाँ पे आप जो है कि ट्रू या फॉल्स यही दो वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो। इसकी साइज जो है कि आपकी, अच्छा साइज मैंने नहीं लिखा है, साइज जो है कि ना एक byte का होता है। यहाँ एक byte क्यों होता है? अगर आप किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आए हो तो वहाँ पे जो है कि हो सकता है एक बिट का होता होगा, लेकिन यहाँ पे जो है एक byte होता है, क्योंकि सी शार्प जो है ना, सी शार्प ने मेरे ख्याल से अब तो ये स्टैंडर्ड बन गया है कि आपको जो है कि एक byte से छोटा जो है कि बिट लेवल पे आपको ऑपरेशन नहीं परफॉर्म करना है, ठीक है, आपको byte लेवल पे ही करना है, तो वो byte लेवल पे ही होता है। इस वजह से मिनिमम वैल्यू आप, मिनिमम मेमोरी का है जो एरिया है वो आप वन byte ही आप ले सकते हो, छोटा नहीं ले सकते हो, ठीक है, इसलिए ये वन byte ही यूज होता है। तो हाँ, यहाँ पे क्या हो रहा है कि अब यहाँ पे आप यही वैल्यू स्टोर कर सकते हो। अच्छा, आपके पास मान लीजिए आपका कोई और रिक्वायरमेंट आ गया, जैसे मान लीजिए कि आप एक एप्लीकेशन बना रहे हो, लाइब्रेरी मैनेजमेंट का आप जो है कि मान लीजिए एक एप्लीकेशन बना रहे हो, तो वहां पे क्या होगा आपके पास ये सारे data type जिसने मतलब सी शार्प ने जो भी प्रोवाइड किए हैं आपको, ये कम पड़ जाएंगे भाई। ऑब्वियसली यार आपके वहां पे जो है कि completely different type of data है। तो वहां पे अब जैसे मान लीजिए कि ऑब्जेक्ट अगर आप देखेंगे, ठीक है, ऑब्जेक्ट मतलब रियल लाइफ में जैसे हम कोई भी चीज़ हमारा होता है ना, जैसे यहाँ पे अगर देखो तो ये एक पेंसिल, ये आपका जो मार्कर है ये एक ऑब्जेक्ट है। अगर मार्कर का कैप देखोगे तो इसमें कई सारे पार्ट हैं, ये कैप है, ये कवर है, ये इसका लिड है, ये इसका निब है, अंदर इंक है, वो सारे एक एक ऑब्जेक्ट ही हैं, राइट। ये बोर्ड आपका ऑब्जेक्ट है, बोर्ड भी कई सारे ऑब्जेक्ट से मिलकर बना। तो रियल लाइफ में आप जो भी चीज़ को महसूस कर सकते हो, राइट, छू सकते हो, वो सारे चीज़ें ऑब्जेक्ट ही हैं। तो लाइब्रेरी मैनेजमेंट की बात आप जब कर रहे हो तो वहां पे आप जो है कि आ, कई सारे ऑब्जेक्ट, मतलब कई सारे ऑब्जेक्ट की बात करें तो आपके डेटा जो है ना बहुत तरह तरह के होंगे, वो आप इससे जो है कि पूरी तरह आप मैनेज नहीं कर पाओगे उसको ऑब्वियसली। मतलब कर सकते हो क्योंकि भाई पहले ज़माने में हो सकता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ना रहा हो तो करते ही रहे हो लोग, लेकिन क्या होगा ना वहां पे आपको जो है कि कुछ ऐसा आपको इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आपका एक डेटा है, एक किताब है, मान लीजिए किताब भी आपका वहाँ पे एक डेटा है, राइट, जो भी आप डेटा मतलब हजारों तरह के किताब होंगे, तो किताब भी आपका एक डेटा है, यानी ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसकी कई सारी प्रॉपर्टी होगी, यानी इसका नाम होगा, इसका प्राइस होगा, इसका ऑथर होगा, पेज नंबर होगा, तो इस तरह कई सारे मतलब प्रॉपर्टीज उसके होंगे, ठीक है। कलर वगैरह भी होगा, साइज वगैरह, वेट वगैरह, दुनिया भर का मतलब प्रॉपर्टी आप उसमें यूज कर सकते हो। तो ये सारे चीजें अगर आप जो है कि आप इन्हीं data type को लेकर के आप यूज़ कर रहे हो तो वो कर नहीं पाओगे, बहुत मुश्किल हो जाएगा। मतलब आपका पूरा जो है कि इतना कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन हो जाएगा कि भाई उसको तो कोई पढ़ ही नहीं पाएगा, कोई समझ ही नहीं पाएगा। तो उसके लिए सी शार्प हमारा जो है हमको छूट दे दिया है। बोला ऐसा भैया देखो तुम जो है कि अगर इस data type से तुम्हारा काम नहीं चलता है तो तुम क्या करो, अपने ही डेटा बना, data type अपना बना लो तुम। लेकिन वहाँ पे एक कंडीशन ये होती है, कंडीशन ये होगी भैया देखो हमको जो है इन्हीं data type को मिक्स करके यूज करके तुम अपना data type बना लो, ठीक है। तो अपना जब data type बनाने की बात आती है तब जो है कि वही होता है यूजर डिफाइंड data type. तो वहाँ पे क्या होता है कि अब हम जो है कि भाई अब अपनी मर्जी से अपना डेटा का स्ट्रक्चर बता बताएँगे, ठीक है। यानी अब हम वो पॉइंट से लिमिटेड नहीं है, अब हम जो है खाली नंबर या फिर इस कैरेक्टर से लिमिटेड नहीं है, ट्रू फॉल्स से ही रिलेटेड मतलब लिमिटेड नहीं है। अब जो है कि हम थोड़ा अब डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेटा हम बनाएँगे। जैसे मान लीजिए अभी मैंने बताया ना ये बुक, ये बुक हमारा एक data type हो गया। अब अब जो जितने जो हैं कि इसके ऑब्जेक्ट हम आप, आप क्रिएट करेंगे, ठीक है, यानी इस पर हम स्टोर करेंगे, तो ये मेमोरी में अगर एक बार स्पेस एलोकेट होगा ना तो ये कंप्लीट बुक के लिए स्टोर होगा। यानी इसके लिए अगर आप करोगे तो वन, वन byte का स्टोर हो रहा है, राइट। जो आप वहाँ पे आप उसका फॉर्मेट बताओगे ये Boolean है, तो वहाँ पे एक byte, एक byte का हो रहा है, इसके लिए दो byte का हो रहा है। लेकिन यहाँ पे ये बुक के लिए आपने अब अपना डिफाइन किया है, अपना यूज मतलब data type define किया। मान लीजिए कि ये आपका मिला करके हो गया आपका दो चार दस बारह, मान लीजिए ये आपका समझ लीजिए कि अट्ठाईस byte का हो गया, ठीक है। Data type जो है कि साइज जो है इसका, मान लीजिए आप ये बुक का बनाया जो आपने data type, उसमें जो है अट्ठाईस byte का हो गया। तो ये आप क्या करेगा ना, जितनी बार आप बोलोगे भैया हमको किताब के लिए मेमोरी में स्पेस एलोकेट करनी है, तो वो क्या करेगा, धड़ से जाएगा अट्ठाईस byte का जो है स्पेस आपके लिए रिजर्व करके आपको दे देगा। अब इसको आप चाहे जो है कि आप ये नेम के लिए स्पेस यूज करो, प्राइस के लिए यूज करो, ऑथर के लिए यूज करो, पेज नंबर के लिए यूज करो, वेट के लिए, जो भी आपने बनाया है वहाँ पे वो सारी प्रॉपर्टी वहाँ पे आप स्टोर कर लो। दूसरा अगर आप बना बोलोगे कि भैया एक और चाहिए हमको, एक और किताब स्टोर करना है, तो उसके लिए कहीं मान लीजिए कि मेमोरी में गया और यहाँ पे जो है कि उसको अट्ठाईस byte का जो है कि स्पेस एलोकेट हो गया, यहाँ पे आपके लिए एलोकेट कर देगा, ठीक है। तो ये इस तरह से हमें ज़रूरत पड़ती है अलग तरह के data type की भी। तो हम देखते हैं अब होता क्या है एग्जैक्टली, मतलब हम कैसे बनाते कैसे हैं और वो एग्जैक्टली मतलब है क्या, कंडीशंस वगैरह क्या है, उसके टर्म्स वगैरह क्या है, रूल्स वगैरह क्या है, वो थोड़ा देखते हैं, ठीक है। अच्छा, ये यूजर डिफाइंड data type को देखने से पहले हम क्या करते हैं, थोड़ा देख लेते हैं मेमोरी एलोकेट कैसे होती है, ठीक है, और ये प्रिमिटिव data type हम एक्चुअली यूज कैसे करते हैं वो थोड़ा देख लेते हैं। तो पहले जो है कि मेमोरी ऑब्वियसली हमारा जो है कि मतलब एक सीरीज ऑफ बिट्स है, ठीक है, यानी ये ऐसे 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 करके जो है पूरा ये जो है कि बिट हमारा जो है कि यूज रहता है, ठीक है। यानी यहाँ कहीं से स्टार्ट होगा और यहाँ पे जो है कि कहीं एंड तक जाएगा। नहीं, अब हाँ, मेमोरी की बात हम जब कर रहे हैं तो रैम की बात कर रहे हैं, ठीक है, हार्ड डिस्क की नहीं बात कर रहे हैं। मतलब यहाँ पे जो भी हम प्रोग्राम वगैरह लिखते हैं ना, तो वहाँ पे मेमोरी की जब हम बात करते हैं तो इसी की बात करते हैं, हम जो है कि हार्ड डिस्क की बात नहीं करते हैं। तो ये जो है अब सारे जो जितने भी मतलब ये एक आपके एक बिट स्टोर करने के लिए जो भी आपका स्पेस है राइट, इन सब का एक यूनिक एड्रेस होता है, ठीक है। ये मान लीजिए कि आपका 12 है, ये 13 है, ये 14 है, ये 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ऐसे ऐसे करके जो है कि ये इसका जो है कि ये एड्रेस है। यानी इसको आप एक्सेस करोगे इसी एड्रेस से। अगर मान लीजिए आपको इस बिट, ये बिट आपका जो है यहाँ पे आपने जीरो स्टोर किया हुआ है, ये अगर आपको एक्सेस करना है तो आप क्या करोगे, इस लोकेशन से जो है ना इसको एक्सेस करोगे, ठीक है। अच्छा, आपने ये स्पेस क्रिएट करे तो उसको तो कहीं मतलब होल्ड करके भी तो रखना है, राइट, कि हाँ हमने स्पेस कहाँ पे क्रिएट किया है, राइट। तो उसके लिए हम बनाते हैं वेरिएबल, यानी आई एन टी अगर आपने ये ए लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये होता है, भाई यहाँ पे एक एक बिट तो मैंने बोला ना कि यहाँ पे मिनिमम आप आठ बिट का जो है कि स्पेस यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपने आई एन टी ए बनाया है, इसका मतलब ये है कि हमको क्या चाहिए, फॉर्मेट क्या होगा, इंटीग्रल, साइज क्या होगी, चार बाइट। अब ये जो है कि इंटीग्रल तो मतलब खैर वो इंटरनल चीज़ है, कैसे वो उसको डिफ्रेंशिएट करता है, लेकिन ये फोर बाइट जो है ना ये क्या करेगा, बत्तीस बिट जो है यहाँ से कहीं भी, मतलब मान लीजिए कि ये हमने, ये हमारा मान लीजिए कि रिजर्व है, राइट, तो वैसे हो सकता है ये भी कुछ रिजर्व होगा, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक आठ बिट जो है कि इसको हम मानते हैं आठ बिट का है, यानी एक जो ये स्लॉट बना हुआ है इसको मानते हैं हम आठ बिट का, क्योंकि छोटा छोटा आप आठ बिट ही यूज करोगे, राइट। तो मान लीजिए कि ये कहीं पे रिजर्व है, ये भी रिजर्व है, हो सकता है ये भी रिजर्व है, ठीक है। तो हमको क्या चाहिए, चार बाइट चाहिए, ठीक है। एक बाइट के लिए हम इसको एक बाइट मान रहे हैं तो चार बाइट हमको चाहिए। तो अब ये क्या करेगा, ढूंढता हुआ आएगा स्टार्ट से, ठीक है। ढूंढते हुए यहाँ पे उसको मिला स्पेस खाली एक दो तीन ही मिला, नहीं ये क्योंकि ये रिजर्व है, राइट, तो ये नहीं हुआ, यानी फेल हो गया, छोड़ दिया, आगे जाएगा। यहाँ पे गया नहीं मिला, यहाँ पे आएगा एक दो तीन, हो सकता है यहाँ पे जो है ये खाली है मान लीजिए। तो यहाँ पे इसको जब चालीस मिलता है तो अब क्या होगा, ये स्पेस जो है ना, ये स्पेस इस ए के लिए मेमोरी में रिजर्व हो जाएगा, यानी अब ये जो ये ए जो है इसको रिजर्व करके बैठा हुआ है। यहाँ पे अगर आप फिर जो है आई एन टी बी लिखते हो, ठीक है, तो उसके लिए ये स्पेस नहीं मिलेगा। ये भले ही यहाँ पे आपने जो है उसमें वैल्यू नहीं लेकिन, लेकिन ये स्पेस जो है ना रिजर्व हो गया इसके लिए। अब ये बी के लिए जो अगर स्पेस एलोकेट करना हो तो वो आगे ढूंढेगा, ठीक है। तो अब I N T B equal आप पाँच लिखते हो, यानी ये आपने लाइन ऑफ कोड लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि मेमोरी में जाकर एक आपको जो है बी मेमोरी में आपको जो है चार बाइट का स्पेस एलोकेट करना है, उसका नाम क्या रखना है, बी। तो यानी ये मान लीजिए कि ये स्पेस बी के लिए अगर एलोकेट हुआ है तो इसका नाम रख जाएगा बी, ठीक है। बी मतलब एक्चुअली वो लिंक प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है। यानी अब हम बार बार इस बी से जो है कि इस मेमोरी को रेफर कर रहे हैं, जब भी, भी हमको इस मेमोरी की मेमोरी को रीड करना होगा या राइट करना होगा तो हम ये बी से ही यूज करेंगे, ठीक है। ये रेफरेंस वाला रेफरेंस जो वैल्यू टाइप और रेफरेंस टाइप है ना, वो वो नहीं है जी। लेकिन यहाँ बी जो है इसको इस पॉइंट इस पर्टिकुलर लोकेशन को रेफर कर रहा है, ठीक है। तो वैसे ही आप जिस तरह का डेटा टाइप यूज करोगे उस तरह का जो है कि मेमोरी यहाँ पे स्पेस मतलब रिजर्व हो जाएगा उसके लिए, ठीक है। तो भाई अब ये तो थोड़ा मतलब क्लियर हो गया होगा राइट, कि हाँ अगर मान लीजिए कि आप प्रिमिटिव डेटा टाइप यूज करते हो तो कैसे मेमोरी में जो है स्पेस एलोकेट होता है। लेकिन हमारा वही बुक वाला अगर प्रॉब्लम है हमारे पास तो उसके लिए तो हमको भाई ये काम नहीं कर रहा, हमको ऐसा इतने से तो हमारा काम नहीं चल रहा है। हम उसके लिए क्या करेंगे, अपना जो है कि रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डेटा टाइप बनाएँगे, ठीक है। तो वो देखते हैं और वो भी मतलब हम बाद में देखेंगे कि मेमोरी में वो कैसे मतलब स्पेस वगैरह एलोकेट करता है। तो हाँ, वो हम जो अपना हमारा लाइब्रेरी वाला प्रॉब्लम है उसी को उठाते हैं, ठीक है। वहाँ लाइब्रेरी में मान लीजिए कि आपके पास ये जो है रेक्स बने हुए हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, रेक ही बोलते हैं ना उसको, मतलब जहाँ पे किताब आप जो है कि मतलब स्टैक करते हो, स्टैक करते हो ना, तो वहाँ पे क्या है आपके पास भाई बहुत सारे स्टैक्स होते हैं, ठीक है। हम एक छोटा सा समझ लीजिए लाइब्रेरी ले, लेते हैं जिसमें हम मान लेते हैं कि सात हमारा जो है कि रेक है, ठीक है, सात रेक है। तो इसके लिए जो है कि हमको जो है पहले रेक पे कितनी किताबें हैं, दूसरे रेक पे कितनी किताबें हैं, यानी हमारा रिक्वायरमेंट ये है कि हमको जो है कि पहले रेक पे जो है कि कितनी किताबें हैं उसके लिए, यानी फर्स्ट रेक, ठीक है, ये लिखते हैं साथ ना रैक। तो ये मान लीजिए कि हमारा पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा, ऐसे करके और सारे भी हैं, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है कि एक स्पेस एलोकेट करना है जहाँ पे जो है कि हमको ये सारे जो हैं कि रेक्स में कितनी किताबें हैं वो हमको इन्फॉर्मेशन स्टोर करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम वेरिएबल बनाएँगे ऑब्वियसली भाई, एक एक पॉइंट को मतलब जो भी वैल्यू कहीं पे अगर हमको स्टोर करना है तो उसके लिए हमको एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक बोलेंगे कि भाई Integer टाइप कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि नंबर हमको स्टोर करना है कि कितनी किताबें हैं उसमें। Integer रैक वन, इसमें मान लीजिए हमारे पास पंद्रह किताबें हैं। दूसरा हम बनाते हैं रैक टू, इस पे मान लीजिए कि हमारे पास सोलह किताबें हैं। इसमें मान लीजिए कि हम बनाते हैं रैक थ्री, यहाँ पे मान लीजिए कि हमारे पास कुछ अठारह किताबें हैं, ठीक है। I N T rack four, यहाँ पे मान लीजिए कि हमारे पास बस तीन ही किताबें हैं। अब ऐसे करके आपको जो है कि कितने, हाँ हमारे जो है कि आठ हमारे पास मान लीजिए कि आठ रैक्स हैं, राइट। तो आठ रैक के लिए हमको जो है कि आठ वेरिएबल यहाँ पे बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको जो है कि बोला है भाई आप सेम ही चीज आप यहाँ पे यूज कर रहे हो बार बार रिपीटेडली। ऑब्वियसली यहाँ पे आपके नंबर ही स्टोर होंगे, यहाँ पे भी नंबर, क्योंकि भाई रैक जो है अब उसके अंदर आप जो है कि सेम टाइप का डेटा यूज करोगे, मतलब नंबर आप नंबर हमेशा नंबर ही ना होगा, आप कितनी किताबें चाहिए, आप रैक वन में कितनी किताबें हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन मतलब एक सेम सिमिलर क्वेश्चन हर एक रेक के लिए आप पूछ रहे हो कि कितने नंबर हैं उसमें, कितनी किताबें हैं उसमें। तो यहाँ पे ये टाइप भी Integer है, तो इसके लिए सी शार्प हमारा एक बोलता है कि भैया तुम इतना सारा जो है कि वेरिएबल क्रिएट मत करो, इसके लिए तुम क्या करो, एक अरे डिफाइन कर लो, ठीक है। अब वो अरे में अब तुम जितनी तुम्हारे पास रैक्स हैं, जितने भी रैक्स हैं, ठीक है, वो उसकी साइज बोल दो कि भैया ऐसा है कि हमारे पास एक हम अरे क्रिएट करेंगे, उसकी साइज आठ होगी और उसको जो है कि हम इंडेक्स से एक्सेस करेंगे। यानी मान लीजिए कि आपको पहला रैक का वैल्यू जो है कि एक्सेस करना है, तो उसमें क्या करोगे आप जीरोथ जीरोथ इंडेक्स पे, ठीक है। यानी हम थोड़ा देखते हैं कि वो बनाते हैं कैसे बनाते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका जो है कि मेमोरी में स्पेस कुछ ऐसे जो है कि रिजर्व होगा। अब क्योंकि हम Integer से डील करें तो फोर byte हम यूज करते हैं, ठीक है। तो यानी एक इस स्लॉट स्लॉट जो भी बोलेंगे आप इसको, इसको आप फोर byte मान लीजिए, ठीक है। ये दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ही मान लेते हैं, ठीक है। सात रैक्स हमको चाहिए, नहीं यहाँ पे बना लेते हैं ये आठ, मतलब आठ रैक्स के लिए हमको जो है कि मेमोरी में स्पेस एलोकेट करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम अरे बनाते हैं। ये हमारा एक पहला यूजर डिफाइंड data type होता है, ठीक है। यानी इसको आप जो है यूजर डिफाइन ही बोलते हो, भले आप अरे बना रहे हो, अरे कॉन्सेप्ट है जिसके थ्रू आप जितना लंबा चाहे आप बना सकते हो, ठीक है। तो हमको अब आठ रैक की जरूरत थी तो हमने आठ, आठ के लिए बनाया, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ ऐसा लिखते हो, ठीक है, I N T rack S equal, ठीक है। आप यहाँ पे जो है कि कुछ, तो ये हमारा सिंटेक्स होता है। हम अरे जो है कि अब क्रिएट कर दिए। अब अरे क्रिएट किए तो इसका मतलब क्या हुआ, क्या हुआ कि मेमोरी में हमारा जो है ऐसे जो है स्पेस एलोकेट हो गया। मान लीजिए कि आपका ये बारह सत्रह से स्टार्ट हुआ है, छः, समझ लीजिए कि ये कुछ एक लोकेशन है जहाँ से जो है कि आपका ये स्पेस स्टार्ट हुआ। अब ये क्योंकि ये फोर बाइट्स है, राइट, यानी एक एक स्लॉट जो है आपका चार चार byte का है, तो ये चार चार यानी थर्टी टू टाइम्स, यानी plus thirty two plus thirty two करके ये इसका एड्रेस जो है बढ़ेगा। हम इसका मान लीजिए स्टार्टिंग एड्रेस ही बस रखते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, इसको अगर इंडेक्स के थ्रू यूज करेंगे, यानी इंडेक्स बोला ना हम यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, कोई इंडेक्स बोलता है, कोई इंडिसेस भी बोलता है, ठीक है, बट यहाँ पे हम इंडेक्स ही यूज करने वाले हैं। टू वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, सिक्स, ये सेवन, यानी अब जो है ये हमारे लिए ये इतने सारे स्पेस मेमोरी में रिजर्व हो गए हैं, ठीक है, रैक्स के वैल्यू स्टोर देखने के लिए, ठीक है। रैक्स में जितने हम नंबर ऑफ बुक्स स्टोर किए वहाँ पे, तो वो उसके लिए ये क्रिएट हो गए, यानी ये इस लाइन से, ठीक है। इसका नाम और इस स्पेस का जो है कंप्लीट स्पेस का नाम जो है क्या पड़ गया, रैक्स, यानी ये जो रैक्स है ना ये कंप्लीट जो है नाम इसका पड़ गया रैक्स। तो यहाँ पे मान लीजिए रैक्स लिख देते हैं, ठीक है। अब आप क्या बोलोगे कि भैया रैक्स का जो है, अब ये मान लीजिए आपका जो है कि यहाँ पे आपका सात किताब है, यहाँ पे आठ किताब है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे छः है, यहाँ पे बारह है, यहाँ पे एक भी खाली मतलब खाली है, और ये भी मान लीजिए खाली ही है, ये आपका मान लीजिए कि तेरह किताब है वहाँ पे, मतलब स्टोरेज छोटा छोटा मान लीजिए रेखा है, ठीक है, बहुत बड़ा नहीं छोटा सा है। वैसे बड़ा जो है कि नंबर, क्योंकि हमने Integer लिया है, मतलब ज़ाहिर बात है बहुत सारी किताबें रखने वाले हैं उसमें। तो अब ये हो गया। अब आपको जो है कि अब सवाल क्या है हमारा कि भैया देखो चौथे जो नंबर का रैक है, यानी यहाँ पे जो चौथे नंबर का रैक है उस पर कितनी वैल्यू है, मतलब उस पर जो है कि कितनी किताबें हैं, तो वो हम जो है कैसे करेंगे, रैक्स। अब क्योंकि ये जीरो इंडेक्स है तो यानी जीरो से स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन चार, यानी जीरो यानी फोर माइनस वन तीन, तो यानी थ्री। ये इससे जो है ना हम वो नंबर हम देख लेंगे कि भैया हमारा यहाँ पे जो है कितनी है वैल्यू, वहाँ पे कितनी स्टोर है। तो वहाँ पे क्या स्टोर अभी है, तीन पे छः, मतलब भाई हमारे चौथे रैक पे जो है छः वैल्यू स्टोर है। तो अगर इस टाइप का आपका रिक्वायरमेंट है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अरे यूज करते हैं। अरे को भी हम काफी डिटेल में जो है कवर करने वाले हैं, ठीक है। अभी तो मतलब बस एक झलक देखिए। तो यहाँ पे आता है अरे, लेकिन भाई अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे तो एक सिक्वेंशियल ऑर्डर हो रहा है, ठीक है, और सारे यहाँ पे क्या है, Data type सेम है, Data type जो है सेम है। अच्छा हाँ, जब यूजर डिफाइंड Data type आप यूज करते हैं ना, तो इसमें जो है combination of primitive data type जो होते हैं, जो भी मैंने मतलब पहले बताया, वही सारे Data type को ही आप मिला करके, यानी जोड़ जाड़ के इधर उधर निकाल उकाल करके आप जो है कि ये बनाते हो, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने अभी क्या यूज किया है, Integer, ये याद रखिएगा Integer यूज किया। यहाँ पे आप कैरेक्टर भी यूज कर सकते हो, यहाँ पे आप Float यूज कर सकते हो, byte यूज कर सकते हो, short यूज कर सकते हो, यानी वो सारी चीजें आप यूज कर, कर सकते हो। लेकिन हमारा रिक्वायरमेंट ऐसा है कि नहीं भाई हमको जो है ना किताब का इंफॉर्मेशन चाहिए, ठीक है। तो उस किताब का जो है प्राइस कितना है, यानी आप क्या बोल रहे हो, किताब का प्राइस, यानी मान लीजिए कि आपको सी शार्प की एक बुक है, मान लीजिए A B C, A B C hash, ठीक है, थोड़ा अच्छा लग रहा है ना, सी शार्प जैसा लग रहा है। तो ये मान लीजिए किताब की नाम, किताब का नाम है, आप बोल रहे हो इसका प्राइस कित-, कितना है, यानी इस किताब का प्राइस। यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, दो बार आप उसको रेफरेंस मतलब दे रहे हो, ठीक है। यानी इस पहले तो आप बता रहे हो कि इस किताब का, उस किताब की ये प्रॉपर्टी, ठीक है, यानी यहाँ पे अब हमारा आएगा क्लास, वो स्ट्रक्चर भी आप यूज कर सकते हो, ठीक। तो ये अगर हमारा सिनेरियो है तो इसके लिए हम क्या, क्या, क्या यूज करते हैं, Data type क्लास और स्ट्रक्ट, ये दो Data type हम जो है यूज करते हैं ऐसा प्रॉपर्टी क्रिएट करने के लिए, ठीक है। तो अब ये जो है रेफरेंस टाइप होता है और ये जो है आपका वैल्यू टाइप होता है, वो हम काफ़ी डिटेल में देखने वाले हैं, बट ये दोनों चीज़ हम जो है यूज़ करते हैं। अब ये अब क्या, ये जब भी आप क्लास बनाते हो राइट, ठीक है, तो मान लीजिए कि आप क्या करोगे, क्लास आपने एक data type बनाया बुक, ठीक है, इसमें आपने प्रॉपर्टी क्या क्या रखी है, पहले तो आपका किताब जो है वो उसका नाम होगा, उसकी प्राइस होगी, उसका ऑथर भी होगा, नंबर ऑफ पेजेस भी होंगे उसमें, ठीक है। अभी के लिए मान लीजिए इतना ही हमारा प्रॉपर्टी है। अच्छा, अब आपने जब ये नाम बताया है राइट, तो ये नाम जो है ना, हम यहाँ पे एक नया data type यूज करते हैं, स्ट्रिंग। स्ट्रिंग को मैंने प्रिमिटिव से थोड़ा हट के इसलिए कवर इसको नहीं किया क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि ये एक्चुअली स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर होते हैं। ये क्या होता है, स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर, ठीक है। ये स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर मतलब जो है एक से ज्यादा कैरेक्टर आप यूज करके स्ट्रिंग बनाते हो, लेकिन मतलब उसको आप जो है अरे ऑफ कैरेक्टर नहीं बोल सकते हो, ठीक है। यानी अगर जैसे मान लीजिए कि आपने फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये आपका है आ, किताब है ए बी सी सी शार्प, ठीक है, ए बी सी शार्प, तो यहाँ पे ऑब्वियसली आपने जो है कि एक सिंबल यूज किया, राइट, ये ए सिंबल यूज किया है, बी सिंबल यूज किया है, सी सिंबल यूज किया है, ये hash symbol use symbol use किया है आपने, ठीक है। तो इसको जो है कि हम स्ट्रिंग जब बनाते हैं तो इसको डबल कोट से डिनोट करते हैं, ठीक है। और ये इसका साइज जो है ना, यानी अभी तक जो है आपने देखा ना फिक्स था साइज, इसकी साइज फिक्स नहीं होती है। आप जब स्ट्रिंग बनाते हो तो जितना मन करे उतना बड़ा जो है कि आप उस पर स्ट्रिंग जो है आप उस पर ऐड कर सकते हो, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको जितना लंबा चाहे उतना लंबा जो है स्ट्रिंग उस पर आप यूज कर सकते हो। तो स्ट्रिंग भी जो है कि एक प्रिमिटिव Data type ही है, ठीक है, क्योंकि ये भी सी शार्प ने मतलब हमें ऑलरेडी बता दिया है कि भैया तुम इसमें जो है कि स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर ही यूज करोगे, यानी उसमें जो भी ऑपरेशन वगैरह परफॉर्म करोगे वो एज ए कैरेक्टर ही होगा, यानी फॉर्मेट उसका क्या होगा, स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर, ठीक है। तो वो Data type हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं स्ट्रिंग। अब यहाँ पे ये नेम जो होगा, नहीं अब नेम पे आप जो है कि ए बी सी शार्प ये आप यूज कर सकते हो, राइट, ठीक है। यानी हम क्लास जब डिक्लेयर करते हैं तब यहाँ पे इसका वैल्यू नहीं देंगे, ठीक है। प्राइस क्या होगा, Integer होगा, नहीं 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 Integer नहीं होगा यार, क्योंकि यार तीन सौ साठ रुपया अस्सी पैसा हुआ तब क्या हुआ, तो वहां पे हम इसको Float यूज करेंगे। ऑथर जो है, ऑथर क्या होगा, स्ट्रिंग होगा, क्योंकि ये स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर से यूज करेंगे इसको हम। अब नंबर ऑफ पेजेस क्या होगा, अब ये तो भाई अब साढ़े तीन पन्ना तो होगा नहीं, राइट, आपको जो है कि पेज नंबर नंबर में ही रहेगा, और वो क्या होगा, जीरो से ही स्टार्ट होगा। अब भाई माइनस वन पेज बोलोगे नहीं ना आप, तो उसको हम क्या कर सकते हैं, uint use कर सकते हैं, ठीक है। तो जनरली हम I N T he use करते हैं, मतलब मोस्ट ऑफ द प्रोग्रामिंग में, लेकिन आप इसको अगर काफ़ी डिटेल में देखना चाहते हो तो वो देख सकते हो कि uint कब यूज़ करना है, I N T कब यूज़ करना है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए हम इसको जो है uint मान लेते हैं और ये यूज़ कर लेते हैं data type, different different data types हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा बन गया एक Data type. अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे ही हम इसको जो है यहाँ पे इसके लिए मेमोरी एलोकेट करेंगे, यानी अब क्या करेंगे हम, यानी वेरिएबल क्रिएट करेंगे, यानी मेमोरी एलोकेट करने के लिए हमको वेरिएबल की जरूरत पड़ती है, तो हम इसको वेरिएबल क्रिएट करेंगे। वेरिएबल कैसे क्रिएट करते हैं, Book ABC equal new book, ये क्लास का नाम होता है, ठीक है। ये लाइन ऑफ कोड हम लिखेंगे तो हमारे लिए मेमोरी में जो है एक, एक ही मतलब पर्टिकुलर जगह में जो है स्पेस एलोकेट हो जाएगा, जहां पे आप नाम भी स्टोर करोगे, प्राइस भी स्टोर करोगे, ऑथर भी स्टोर करोगे, नंबर ऑफ पेजेस भी आप जो है कि स्टोर करोगे, ठीक है। अब ये आप जितना चाहें उतना आप बुक क्रिएट कर सकते हो। मान लीजिए कि कल आपका जो है कि डॉट नेट के लिए अलग से बुक आ गया, सी शार्प के लिए अलग से बुक आ गया, या फिर हो सकता है डेटाबेस के लिए अलग से बुक आ गया, वेबसाइट कैसे डिजाइन करते हैं उसके लिए, मतलब बहुत सारे हजारों लाखों करोड़ों में जो है कि किताबें हैं। तो वहां पे आप क्या कर सकते हो, जितनी बार आपको बुक चाहिए, राइट, तो वहां पे आप ये ही data type यूज कर सकते हो। मान लीजिए कि एक्स वाई जेड, यहाँ पे आप फिर जो है कि वही न्यू कीवर्ड यूज करके एक मेमोरी में स्पेस एलोकेट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप ये बना सकते हो। स्ट्रक्चर के केस में भी वैसा ही है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर के केस में भी आप ऐसे ही मतलब प्रॉपर्टी आप जो है कि बना सकते हो, यानी यहाँ पे आपको जो है कि स्ट्रक्ट यूज करना है, सॉरी स्ट्रक्ट यूज करना है और आपका जो है कि ये प्रॉपर्टी बन गया। अब यहाँ पे जो है कि इसके लिए भी जो है कि मेमोरी में ऐसे ही स्पेस एलोकेट हो गया। बस फर्क क्या है दोनों में, मैंने बताया ना, ये रेफरेंस है और ये वैल्यू टाइप है। यानी ये जो है आपका जो है कि हीप में, हीप में मेमोरी एलोकेट होगी और इसके लिए क्या होगा, स्टैक में एलोकेट होगी। ये मतलब डिफरेंस, इसको हम काफ़ी जो है कि जब क्लास स्ट्रक्चर वगैरह जब देखेंगे तो वहाँ पे हम जो काफ़ी अच्छे से मतलब इसको हम डिटेल में देखेंगे, ठीक। तो अभी, अभी के लिए इसको समझिए यूजर डिफाइंड data type है, ठीक है, यानी क्लास भी होता है, स्ट्रक्चर भी होता है। इसके बाद एक होता है इनम बोल के, इनम यहाँ, अच्छा उससे जाने से पहले आप इस, तो यहाँ पे आप जो है ना जैसा मन करे वैसा data type आप क्रिएट कर लीजिए, ठीक है। आप किताब के लिए आप बना रहे हैं, हो सकता है कि आप एम्प्लॉय के लिए एक क्लास बना लें कि भैया हमारे एम्प्लॉय, हमारे जब लाइब्रेरी में जो भी एम्प्लॉय रहेगा उस एम्प्लॉय की क्या क्या प्रॉपर्टी होंगी, तो जो भी नया एम्प्लॉय आप हायर कर रहे हो तो भाई नया का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लो उसका और वो यूज कर लो। तो इस तरह और सारे भी कई सारे ऑब्जेक्ट आप वहाँ पे बनाएंगे, बनाओगे, ठीक है। तो सबके लिए अलग अलग data type होगा, यानी ये प्रॉपर्टी अलग अलग होगी, राइट। तो उसके लिए आप उसके हिसाब से जो है कि उसमें प्रॉपर्टी वगैरह डिफाइन कर दोगे, वो जैसा चाहे वैसा आप क्रिएट कर सकते हो। हाँ, तो एनम जो होता है, ये एनम जो है ना एक्चुअली क्या होता है कि ये जब हमको ज़रूरत पड़ती है कि भाई आ, कुछ वैल्यू जो है हम आ, नाम के हिसाब से यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक्चुअली हम यहाँ पे क्या करते हैं, वैल्यू बताते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप बना रहे हो एनम कलर, ठीक है, इसमें आपको तीन कलर यूज करना है, ग्रीन, ब्लू, रेड, ठीक है। तो ये आप क्या करोगे, अब जो है इन इसको आ, यानी ये एक्चुअली क्या ना जो मेमोरी में स्पेस एलोकेट होगा ना तो ये जीरो इंडेक्सिंग बेस होता है, ठीक है। यानी जीरो पे ये होगा, वन पे ये होगा, टू पे ये होगा, ऐसे करके मतलब मेमोरी में स्पेस एलोकेट होता है। लेकिन आप इसको एक्सेस जो है ना इस नाम से करते हो, यानी जो इसकी वैल्यू आप लेते हो वो आप इसके नाम से करते हो। अब इसको आप यूज कैसे करोगे, तो इसको कैसे यूज करने के लिए आप क्या करोगे, कलर सी इक्वल ये कोई सा भी जो है कि आप यूज कर लोगे, ठीक है, कलर डॉट रेड या फिर कलर डॉट ग्रीन, ठीक है। और इसको आप एज ए पैरामीटर आप पास कर सकते हो, यानी सी जो है आपने बनाया किस टाइप का, कलर टाइप का, तो ये एक ही वैल्यू एक बार में एक ही वैल्यू स्टोर करेगा, ठीक है। तो ये भी जो है कि हम जब एनम देखेंगे तो वहां पे काफी डिटेल में देखेंगे, बट अभी के लिए समझिए कि एनम हम यूज करते हैं अगर हमको ये वैल्यू ऐसे जो है कि यूज करना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ऑब्वियसली ये काफी क्लियर हो जाता है, राइट। अब मान लीजिए कि आपने दिया वहां colour dot red green blue वो आपको यूज करना है, तो ये मेथड वगैरह आप जब पास करते हो, राइट, जैसे मान लीजिए कि अब एक आपने मेथड बनाया है ड्रॉ कलर डॉट रेड, ये पास कर सकते हो, ठीक है। ये मेथड वगैरह भी हम काफ़ी डिटेल में देखेंगे, बट अभी मेथड जो है कि एक सेट ऑफ कोड होता है जो कहीं हमारे सीक्वेंशियल कोड से हटके कहीं और पे लिखा रहता है, ठीक है। तो वहाँ पे आप जो है कि आप ये कलर पास कर दोगे यहाँ पे कि भाई इस कलर का जो है कि हमको कोई एक कोई शेप है वो क्रिएट मतलब ड्रॉ करना है, तो ये काफ़ी आसान हो जाता है, ठीक है। यानी अगर आप मान लीजिए इसको जीरो वन और टू रखे हो, यानी आप खुद से मान लिए हो कि भाई हमारा जो जीरो होगा वो ग्रीन होगा, ये वन होगा वो हमारा ब्लू होगा, दो होगा वो हमारा रेड होगा। तो जब मेथड में आप पास करोगे ना, यानी आप यहाँ पे अगर यही चीज़ आप ऐसे लिख रहे हो ड्रॉ जीरो ड्रॉ वन या फिर ऐसे लिख रहे हो आप, तो वहां पे क्या है ना ये थोड़ा समझ नहीं आ रहा, क्लियर नहीं होता। अच्छा आप बोलोगे यार हम तो वेरिएबल क्रिएट कर लेंगे, वेरिएबल करके क्रिएट करके लिख देंगे, तो वेरिएबल भी आप क्रिएट कर सकते हो, लेकिन वहां पे दिक्कत ये हो जाएगी ना कि भाई आपको जो है कि ये अलग अलग मतलब जो है कि वेरिएबल आपको क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे आप एक ही वेरिएबल क्रिएट कर रहे हो, उस पर जो है कि ये टाइप आप क्रिएट कर दे रहे हो। अब उससे क्या होगा, आपको जो चाहिए आप वही यूज करो, मेमोरी में जो है कि आपको बहुत सारा स्पेस एलोकेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो वो डिफरेंस होता है। आप नॉर्मल वेरिएबल आप चार पांच क्रिएट कर रहे हो, आप फिर ऐसे क्रिएट क्रिएट कर रहे हो, तो यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे एक मेमोरी में तो जो है कि ये ऑब्वियसली नंबर ही जो स्टोर होगा, लेकिन आपको एक्सेस करने के लिए ना ये आपका प्रॉपर्टी जो है ये आप यूज करोगे एक्सेस करने के लिए, ठीक है। इसको आप ऐसे भी मतलब आपने जो है कि ये वेरिएबल बनाया है, राइट, तो इसको जो है कि आप यहाँ पे सी भी पास कर सकते हो, ठीक है। यानी आपने आपको जो है कि ड्रॉ सी भी आप आ, पास कर सकते हो। यहाँ पे आप क्योंकि कोई मीनिंगफुल नाम नहीं है, जैसे मान लीजिए कि मैंने जो है कि ये रेड बनाया है, कलर टाइप का एक वेरिएबल बनाया है, इसका नाम जो है कि मैंने कलर डॉट रेड ये दिया हुआ है, ठीक है। तो ये मैं डायरेक्टली ऐसे पास कर सकता तो ठीक है, यही है data type हमारे पास, ठीक है। इसके बाद और कुछ है नहीं। इसमें जो है कि अगर आप इसको जो है कि अच्छे से समझ लेंगे ना तो फिर data type जो है कि आपका एकदम मतलब क्लियर हो जाएगा। वैसे है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ data type जो है ना, मतलब समझ लीजिए प्रोग्रामिंग का एकदम मतलब पिलर है, एक बहुत तगड़ा चीज़ है इसमें, इसको आपको जानना ही चाहिए, ठीक है। कब कहाँ कैसे कौन चीज़ यूज करना है वो आपको जानना ही चाहिए। वो आप तभी जानोगे जब आप data type के बारे में जानोगे, राइट। तो इस सीरीज़ को फॉलो करने के लिए आप सीरीज़ को नहीं यार, चैनल को फॉलो करो, सीरीज़ को क्यों फॉलो करोगे? सीरीज़ में बस तो है कि हम एक छोटा सा चीज़ लेकर आएंगे, उससे ज़्यादा तो एक सीरीज़ में रहेगा ना, उसके बाद कुछ और सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से रिलेटेड लगभग लगभग हर चीज़ कैसे आप इंटरव्यू में कैसे आप प्रिपेयर करोगे, कैसे एक अच्छा सॉफ्टवेयर बनाओगे, वो सारी चीज़ों से जो है कि मैं आपको वाकिफ़ कराता रहूँगा, ठीक है। तो वीडियो को आप, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी और नए टॉपिक के साथ।